Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की वीडियो में मैं आपको baby nikar बनाना बताऊंगी, क्योंकि अभी गर्मियां आने वाली है तो बच्चों के लिए ये निक्कर जो है आरामदायक रहती है। तो ये देखिए, ये मैंने निक्कर के लिए साढ़े ग्यारह इंच लंबा कपड़ा लिया है और ये चौड़ाई में तकरीबन सत्ताईस इंच है। ये मेरे पास कुर्ते का बचा हुआ कॉटन का कपड़ा है, तो मैं आज इसी का निक्कर बनाऊंगी। तो इसको हम एक फोल्ड कर देते हैं, अभी हम इसको एक फोल्ड और कर देंगे। तो ये हमारी चार तय हो गई। और अभी हम इसको ऊपर की साइड से जो है कपड़ा को सीधा कर देंगे। तो ये हमने ऊपर की साइड से सीधा कर दिया है और जो नीचे और ऊपर से जो ये हमारे इसी में फोल्ड हो जाएंगी। तो अभी हम इसका क्रोच एरिया लेते हैं। तो ये देखिए, जिधर खुली वाली साइड है उधर से हमें साढ़े छः इंच पे एक निशान लगाना है ऊपर की तरफ से, और एक इंच हमें अंदर की तरफ निशान लगाना है। और इसे सीधी लाइन बना के हमें क्रोच एरिया का शेप दे देना है, जैसे हम नॉर्मली अपनी पैंट में देते हैं। और अभी नीचे की साइड से बॉटम में मैं एक इंच का निशान लगाऊंगी और इस निशान को हम अपने क्रोच एरिया से मिला लेंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से। अभी मैं इसको कट कर दूंगी। तो baby nikar बनाना बहुत ही आसान है और आप बच्चों के लिए घर में भी अपने बच्चे कपड़ों से अच्छी अच्छी निक्कर बना सकते हैं। तो ये देखिए, ये मैंने नीचे की साइड से भी कट कर दिया है। अभी मैं आपको इसको खोल के दिखाती हूँ। तो ये थोड़ा सा जॉइंट है तो मैं इसको सीधा कर देती हूँ। तो ये देखिए, ये हमारा एक पार्ट ये रहेगा, एक पार्ट ये, और ये हमारा क्रोच एरिया ऐसे जुड़ जाएगा। तो अभी हम एक पार्ट को सीधा रखेंगे और दूसरे पार्ट को उसके ऊपर उल्टा रखेंगे। तो ऐसे उल्टा रख के हम इनके क्रोच एरिया जॉइंट कर देते हैं दोनों तरफ से। तो आप भी ये घर में बच्चों के लिए ज़रूर ट्राई कीजिएगा निक्कर बनाना, क्योंकि ये बनाना बहुत ही आसान है और ये बच्चों के लिए बहुत आरामदायक रहता है। जो हम रेडीमेड निक्कर लेके आते हैं उनके कपड़े और इलास्टिक हमारे बच्चों को बहुत गढ़ते हैं, तो हमें ऐसे घर में ही बना लेना चाहिए। तो देखिए, अभी मैं इसको सीधा करूँगी और अभी हम इसके नीचे साइड की जो बॉटम है उसको फोल्ड कर देंगे, यानी कि नीचे के जो पाइचे है उसको हम ऐसे डबल फोल्ड कर देंगे। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करके बेल आइकन के नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर दीजिएगा, ताकि मैं जो भी नई वीडियो डालूँ उसकी अपडेट आपको मिलती रहे। तो ये देखिए, ये मैं दूसरा भी पाइचा फोल्ड कर दूँगी।
तो ये मैंने दोनों बॉटम फोल्ड कर दिए हैं। अभी इसको हम उल्टा करेंगे और जो ये हमारे नीचे क्रोच एरिया के नीचे का जो साइड है, जिसको हम क्रोच एरिया के नीचे वाला कर्व बोलते हैं, उस पर हम सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए, इस पर मैं सिलाई लगा दे रही हूँ। तो ये मैंने इस पर सिलाई लगा दी है। अभी हम इसको सीधा करेंगे। तो ये देखिए, ये हमारा निक्कर कुछ इस प्रकार से दिख रहा है। अभी हम इसमें जो है ऊपर में इलास्टिक लगाएंगे। तो ये देखिए, हम इसमें पतला ही इलास्टिक लगाएंगे क्योंकि बच्चों को चौड़ा इलास्टिक बहुत ही नुकसान देता है, क्योंकि उनके पेट और कमर में गड़ता है। तो ये मैं बारह इंच का इलास्टिक ले रही हूँ। तो ये बारह इंच का इलास्टिक वैसे बच्चों के लिए फ़िक्स रहता है और आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। तो अभी मैं इस इलास्टिक के दोनों मुंह को जॉइंट करके इसके ऊपर एक सिलाई लगा दूंगी। ये सिलाई लगा दी मैंने। अभी जो ये हमारा ऊपर नेपे का कपड़ा है, इसको पहले मैं एक सिंगल फोल्ड कर दूंगी। तो इस वीडियो को मैंने ज़्यादा लंबा नहीं बनाया है, तो आपको अच्छे से समझाने के लिए ये मैंने प्रॉपर भी बनाया है और आपका ज़्यादा टाइम भी नहीं लिया है। तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए, हमने इसको सिंगल फोल्ड कर दिया है। अभी हम जो है इसके अंदर में इलास्टिक रखेंगे इस तरीके से और ऐसे हम इसको फोल्ड कर देंगे नेपा, जैसे हम नॉर्मली अपना नेपा बनाते हैं। तो हमें इलास्टिक के ऊपर सिलाई नहीं लगाना है, हमने इलास्टिक अंदर की तरफ रखते हुए कपड़े पर ही सिलाई लगाना है। तो इस तरीके से आप इलास्टिक लगाएंगे तो वो बहुत आसानी से लग जाएगा। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर जाइए और मेरे चैनल पर और भी नए नए वीडियो हैं, स्लीव्स और बॉटम के भी डिज़ाइन है, कुर्ती के, प्लाजो के, तो आप वहाँ जाकर देखिए और लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो ये देखिए, ये हमारा बेबी निक्कर बन के तैयार है। तो आप इसको निक्कर को आप किसी भी बच्चे को पहना सकते हैं दो साल तक के। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching my video.